हलो हलो है हां बुलीये मैं बोले है आपका treatment नहीं हमारा पास जो है आपका सोट तो तो कितना अपको इंप्रुमेंट हुआ है अभी तक दोस्तों आपने यह जो अभी कनवर्सेशन सुना यह मेरा और मेरा एक पेसेंट का है जिनको बेसिकली स्वाट फेनुलम और टाइट फोर स्किन की समस्या थी अब स्वाट फेनुलम क्या है मेरे ख्याल से आप लोगों को यह बताने के दरकार नहीं है जो यह वीडियो देख है उसको स्वाट फेनुलम का मतलब भी पता होगा तो यह पेसेंट आज से 6 मेहना पहले हमसे कॉंटेक्ट किये थे स्वाट फेनुलम और टाइट फोर स्किन की समस्या को लेकर और अगर इतने सालों तक किसी में फोर स्किन टाइट रहा तो जाहिर सी बात है उनका जो लिंक वीडियो देखकर हमसे ऑफलाइन कंसल्ट किये थे ओनलाइन नहीं हमारा क्लिनिक पर आकर हमसे ट्रीडमेंट लिये थे तो इन सभी समस्या को कैसे ठीक किया गया हमारा ड्रक सेलेक्शन क्या रहा यह मैं आज आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में तो मैं डॉक्टर से 0-9 से स्टाइड किया था इस केस में अब सवाल यह आता है कि थुझा ही हमने क्यों recommend किया इतने सारे medicine होने कर बावजूत बी हमने थुझा ही क्यों recommend किया इनको तो इस पेसेंड में सिर्फ तीन ऐसी प्रमुक सिम्टम्स थी जिसे देखकर मुझे लगा कि इनको थुजा ही देना चाहिए थुजा से ही इनका प्रॉब्लेम ठीक होना वाली है पहला जो सिम्टम है वो यह है कि इनको ठन्ड बरदास नहीं होती है थोडी सी इनका बाड़ी से काफी ऑफ wreंसिव बदबू आरी थी पेसेंड को भी यह बात पता है कि उनका बाड़ी से ऑफ wzglव करता है खास तोर पे armpit और inguinal region जो होती है वहाँ से काफी ज़्यादा बद्बू आता है और इनका forehead और इनका नाक का उपर भी इनको बहुत ज़्यादा पसिना आता है यानि इसे हम लोग इंगलीज पे बोलते है और थर्ड जो symptom हमने इनका अंधर देखा वो था fixities of ideas and thoughts यानि इनका मुताबिक जो system जैसा चलते हुए आ रहा है पिजले 10 साल से 20 साल से वैसा ही चलना चाहिए आगे भी उसमें बदलाव आने से इनको परसानी आना स्टार्ट हो जाता है यानि कहने का मतलब इनको रिबंच है मैना हो गया इनका प्रॉब्लम पूरी तरह सोट आउट हो गया इनका टाइट फोर स्किन की प्रॉब्लम भी ठीक हो गया जो कि नॉर्मल कंडिशन में बैकसाइड आ रहा था लेकिन जब इरेक्साइड में नहीं आ रहा था लेकिन अब हमारा treatment के बाद वह बैक इंप्रॉम्मेंट आ गया है मैं चाहता हूँ फिर से आप लोग एक बार मेरा और उनका बीज में जब मैं काउंसिलिंग कर रहा था क्या बाते हुई एक बार फिर से आप सुनिए हां बुलिए है हां मैं बोले हैं सर आपका जो treatment क्याल रहा है हमारा पास पिजले छह मैना से कुछ इंप्रॉम्मेंट हुआ है इनका बातों से ही पता लगा सकते हैं कि इनको कितना इंप्रॉम्मेंट हो गया मुझे और कुछ बोलने का दरकार नहीं है तो सौट फेनोलम की अगर पॉबलम बहुत ज्यादा नहीं है तो यह पूरी तरह ठीक किया हुम पातिक द्रीदमिंट के जरिए आप देख सकते, हम लोगने ठीक किया है यह मैरा एक वीडियो नहीं है इसके इलवब मेरा और credit वीडियो है जिस में हमने केस में मैं इस पेस्रेंट को मसाज करने के लिए मेरा खुद का बनाया हुआ जो जेल है यह भी हमने इनको रेकमेंट किया था जेल का उपर बहुत सारा वीडियो है आप देख सकते हैं यह कमाल की जेल है सौर्ट फेनुलम बोली सेंसिटिव ग्लास बोली ए माइक्रोपिनिस क का सामने है तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही पेंट करता हूँ और अगर आपको इस टॉपिक के रिगार्डिंग मुझे सवर को जानकरी चाहिए तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट बोक्स में कमेंट करिए आपको वहाँ पर रिप्लाई दे दे जाएगा सो थैंक्यू थैंक्यू वेरे मच्छ एडव गूड़ दे